Hello everyone, welcome to abhimanu IAS. जैसे कि आप सभी को पता है कि यूपीएससी का प्रीलिम्स एग्जाम मई 2023 के अंदर हो जाए, that means we have near about six months in your exam. Okay, तो अब इस सिक्स मंथ्स के अंदर आई होप सभी ने, सबको पता है कि हाँ मेरे पास सिक्स मंथ्स हैं, तो सी सेट की प्रिपरेशन सभी ने शुरू कर दी होगी। अगर आपने प्रिपरेशन शुरू नहीं की है देन आई विल सजेस्ट कि सभी अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए सी सेट के एग्ज़ाम के लिए, बिकॉज अगर हम सी सेट के एग्ज़ाम की बात करें तो level of the question, level of the question is becoming difficult every year and the pattern of question is also changing. जैसे पहले डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिल जाते थे, ठीक है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन भी मिलेंगे, मैं ये नहीं कहती कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, बट उसके साथ साथ में थोड़ा सा चेंज आ रहा है। लाइक व्हाट की uh, जैसे आपका एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है तो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को डायरेक्टली डायरेक्टली कि हाँ एक क्वेश्चन है और नीचे आपको पास चार ऑप्शंस मिल रही है, आपने उसको सॉल्व किया और एक तो ऑप्शन हमारा सॉल्व करने के बाद में आ जाता है और हमें लगता है कि हाँ ये करेक्ट है, ठीक है। तो वो एक हम ये कह सकते हैं कि थ्री लेवल के क्वेश्चंस आप एग्जाम में देखते हो, क्या कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन मिल रहा है लेवल वन के अंदर कि एक आपके पास क्वेश्चन है और क्वेश्चन के नीचे चार ऑप्शन है, आप उसको सॉल्व करते हो, सिंपल एक क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर रहे हो और चार ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन आंसर के अंदर मिल, देन वी बिकम श्योर कि हाँ मेरा करेक्ट है, ठीक है। जो सेकंड टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं that is based on data sufficient, तो हम कहेंगे कि हाँ लेवल टू के क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब अगर हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें, हमें पता है नंबर सिस्टम के काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, near about ten to fifteen question आप एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम नंबर सिस्टम। और जो नंबर सिस्टम के क्वेश्चन है क्या सारे के सारे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे? नहीं। जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चन आपको कैसे मिल रहे हैं? डाटा सफिशिएंसी के फॉर्म में क्वेश्चंस मिल रहे हैं, डाटा सफिशिएंसी के फॉर्म में क्वेश्चन मिल, means what you have two और मोर स्टेटमेंट्स और हमने फाइंड आउट करना है कि क्या इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आंसर करने के लिए मेरी पहली स्टेटमेंट सफिशिएंट है या फिर मेरी सेकंड स्टेटमेंट की हेल्प से मेरा आंसर आएगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दोनों स्टेटमेंट की हेल्प से ही आंसर ना आ पाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मुझे दोनों स्टेटमेंट्स की रिक्वायर। ओके, तो वो क्वेश्चन आ जाते हैं आपके डाटा सफिशिएंसी के लेवल टू के अंदर। अब इसी तरह से लेवल थ्री के जो क्वेश्चंस हैं के अंदर क्या हो रहा है, आपके पास में एक स्टेटमेंट गिवन है और you can say you have a question statement, ठीक है। अब उसको आप सॉल्व करते हो, सॉल्व करने के बाद में अब हमें ये नहीं पता कि मुझे इसके अंदर एक पर्टिकुलर आंसर निकालना है, उसके बाद में आपको two to three statements given है, like statement one, statement, statement.
ओके, और उसके बाद में आपके चार ऑप्शंस आ रहे हैं। ऑप्शंस आपको कैसे मिल रहे हैं? Option first A and B is true, option second two and three is true, one and three is true, all are true या नन इज ट्रू। इस तरह से कुछ आपको ऑप्शन मिल रहे हैं। दैट मीन्स व्हाट कि जो मेरे पास में क्वेश्चन स्टेटमेंट है, हर टाइप के जो क्वेश्चंस हैं जिसको हम कहेंगे कि जिसके अंदर आपका जो क्वेश्चन है उसको आपको पूरा एक तरह से पूरा उसका आ, निचोड़ निकाल लेना है कि हाँ उसके अंदर से एक एक पॉइंट आपका क्लियर होना चाहिए कि इस स्टेटमेंट से क्या क्या कंक्लूजन्स निकल रहे हैं। ओके, मीन्स कि एक फिक्स आंसर नहीं मिल रहा है आपको। ओके, तो उसके लिए हमें करना क्या है कि जब भी हम कोई क्वेश्चन करते हैं, कोई भी टॉपिक आप कर रहे हो, तो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को कैसे प्रैक्टिस करना है, दैट इज इम्पोर्टेंट। कोई भी क्वेश्चन आपको मिल रहा है, अभी हमारा प्रैक्टिस टाइम है एक तरह से, अभी हम अपने सिलेबस को प्रिपेयर कर रहे हैं, सिलेबस को प्रिपेयर कर रहे हैं और सिलेबस को प्रिपेयर कर रहे हैं उस टाइम में कर क्या रहे हो आप, फाइनली एक क्वेश्चन आप उठा रहे हो और उसको सोल्व कर रहे हो। क्वेश्चन को आपने पिक किया, क्वेश्चन को सोल्व किया, ठीक है, देखा हाँ जी आंसर मिल गया, आगे बढ़े। ये नहीं करना है आपने। तो जब भी आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हो तो उस केस के अंदर फर्स्ट थिंग कि आपके जो कंसेप्ट्स हैं वो आपने क्लियर करना है। सबसे पहले क्या करना है, हमने कंसेप्ट्स को क्लियर करना है, ठीक है। अगर आपके बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर हैं, in that case you can solve all kind of questions. कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए आप कर सकते हो। और बेसिक कंसेप्ट क्लियरेशन के अंदर भी आपने ध्यान रखना है, सबसे पहले कौन सा टॉपिक करना है आपको, नंबर सिस्टम। जो नंबर्स हैं, नंबर्स का ही खेल है सारा, तो नंबर सिस्टम। अब जो नंबर सिस्टम में से भी जो क्वेश्चन है, क्या सारे डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे? नहीं। तो नंबर सिस्टम में आपका परसेंटेज का कंसेप्ट बीच में ऐड कर देते हैं, रेशियो का कंसेप्ट आपका बीच में आ जाता है, ठीक है, फ्रैक्शन का कंसेप्ट आपका बीच में आ जाता है। तो इसलिए जो बाकी के जो दो टॉपिक्स हैं वो है आपके पास में percentage and ratio, percentage and ratio. अगर आपके ये तीन टॉपिक, अगर ये तीन टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर है, मीन्स इनकी पूरी बेसिक आपको नॉलेज है, इन दैट केस मैं ये कहूँगी कि जो आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पोर्शन है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पोर्शन आप 90% सॉल्व कर लो, बिकॉज सारे का सारा अर्थमेटिक इसी पे बेस्ड है, सारा अर्थमेटिक इसके बेस्ड। बट साथ में आपको लॉजिकली स्ट्रांग होना चाहिए। जब आप क्वेश्चंस के लिए प्रैक्टिस कर रहे हो ना, तो उस टाइम पे आपको लॉजिकली सोचना, आप पाँच हज़ार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, बट अगर आपने जस्ट क्रैमिंग कर रखी है क्वेश्चंस की कि हाँ इसका आंसर ये आ गया, ये फॉर्मूला लगा दिया, नहीं कर पाओगे एग्जाम के अंदर। बट आपको बेसिक नॉलेज है, ठीक है, जो भी आप टॉपिक कर रहे हो उसका बेसिक कंसेप्ट क्लियर है, और उस कंसेप्ट के अंदर अगर दूसरा कंसेप्ट आ जाए तो उसको कैसे आप सॉल्व करोगे वो आपको आता है। इन दैट केस 90% क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लोगे। ओके, तो ये तीन टॉपिक ऐसे बेटा सभी ने अच्छे से करने हैं। उसके बाद में जब हम बात करते हैं नेक्स्ट की क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में एक क्वेश्चन है, यहाँ पे एक सिंपल सा मैंने क्वेश्चन उठाया ट्रेन का, इजी क्वेश्चन यहाँ पे लिया है, लॉजिकल क्वेश्चन। क्या कह रहे हैं, two train for Delhi leaves Jaipur at 8:30 and 9 A M and travel 60 kilometre per hour and 75 kilometre per hour respectively. After what time they will meet, कितने टाइम के बाद में वो मिलेंगे। ठीक है, अब जयपुर से दो ट्रेन जा रही हैं, कह रहे कितनी देर के बाद मिलेंगी। अब इसके बाद में ये नहीं है कि जस्ट मैंने एक आंसर फाइंड आउट किया और उस केस के अंदर मैं क्या कहूँगी कि हाँ मेरा क्वेश्चन हो गया। अब मान लो यही सिंपल क्वेश्चन आपके पास में आ रहा है, तो उस केस में हम क्या देख रहे हैं कि दिल्ली क्या कह रहा है, फोर दिल्ली लीव्स जयपुर, जयपुर से दो ट्रेन चल रही है, ठीक है, एक जो ट्रेन है यहाँ से जयपुर से एक ट्रेन जो है वो 8:30 पे चली है, तो जो दूसरी ट्रेन है उसकी टाइमिंग है 9 A and they travel at 60 kilometre per hour and the second is at 75 kilometre. Okay, अब हमारे माइंड में चार क्वेश्चन तो कम से कम आने चाहिए जब इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे हो। ठीक है, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट कैलकुलेशन पे आ जाओ। First thing, first thing is this data is sufficient to give the answer? हाँ जी, क्या क्वेश्चन है हमारा, is this data is sufficient to give the answer, या मुझे कुछ और भी चाहिए? अब जब हमने यहाँ पे क्वेश्चन को देखा कि yes both are moving in the same direction and there is a time difference also, that means कि जब दोनों ट्रेन चल रही होंगी उस टाइम पे, जब हमारे पास में दोनों ट्रेन चल रही होंगी तो रिलेटिव स्पीड के साथ में वो जो दोनों के बीच में डिस्टेंस होगा उसको कवर कर लेगी। दैट मीन्स कि अगर ये आधे घंटे पहले चली है तो नौ बजे तक थर्टी किलोमीटर का डिस्टेंस ये कवर कर लेगी।
और यहाँ पे अगर हम रिलेटिव स्पीड की बात करें तो रिलेटिव स्पीड मेरे पास कितनी आ रही है? हाँ जी, both are going in the same direction, that means कि माइनस करेंगे, दैट मीन्स कि after two hours they will meet. हमारा आंसर आ गया कि two hours they will meet. But यहीं पे ऐसा नहीं है कि हाँ जी over. Now the second question that should come in our mind that कि हाँ अगर मान लो ये वाली जो ट्रेन है, वाली ट्रेन है ये, ये जयपुर से चलती और जो दूसरी ट्रेन है अगर वो दिल्ली से चलती तो क्या मेरा आंसर आ जाता? अब आप खुद बताओ, अगर इस क्वेश्चन के अंदर गिवन होता कि एक ट्रेन जयपुर से चल रही है at 8:30 A M at a speed of 60 kilometre per hour and the second train is starting from Delhi at the speed of 75 kilometre per hour at 9 A M, then क्या मैं यहाँ पे फाइंड आउट कर सकती हूँ after what time they will meet? हाँ जी, आई होप आंसर माइंड में आ गया होगा। नहीं कर सकते तो सबसे पहले क्या पॉइंट आएगा माइंड में, क्या डाटा सफिशिएंट है? And if the data is sufficient then what is the way to solve this question, what is our requirement. ठीक है, मीन्स कि अगर मुझे टाइम फाइंड आउट करना है तो क्या मेरी रिक्वायरमेंट है। अब यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन भी माइंड में आ सकता है, क्या कि अगर मान लो ये दोनों ट्रेन आपस में मिल रही है तो जयपुर से कितनी दूरी पे जाके मिलेंगी, ठीक है, या फिर दिल्ली से कितनी दूरी रहेगी, तो क्या मैं इसको सॉल्व कर सकती हूँ, ये आंसर आ सकता है मेरा। हाँ जी, तो अब इसी के अंदर ही यहाँ पे एक पॉइंट आ जाता है कि हाँ जयपुर से कितनी दूरी पे मिलेंगी, जयपुर से कितनी दूरी पे मिलेंगी, आंसर आ जाएगा। ठीक है, बट अगर यहीं पे हमारे पास है कि दिल्ली से कितनी दूरी पे मिलेंगी तो क्या आंसर आ जाएगा? नहीं आएगा। दैट मीन्स कि ये, ये जो पॉइंट्स अगर आप इस तरह से अगर पर्टिकुलर क्वेश्चन को ट्राई करते हो तो उसमें क्या होगा, you will become logically strong, and if you are logically strong then you can solve your complete CSAT paper, because जो CSAT का पेपर है वो पूरा लॉजिकल हो गया। This may be from the logical reasoning part, quantitative aptitude, even from the English comprehension. जो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का पार्ट है, इंग्लिश और हिंदी जो भी आपका मीडियम है, कॉम्प्रिहेंशन का जो पार्ट है उसके अंदर भी आजकल लॉजिकल क्वेश्चन, एनालिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन आ रहे हैं वहाँ, कंक्लूजन बेस्ड क्वेश्चन। ओके, तो अगर आप लॉजिकली स्ट्रोंग हो तो आप कर पाओगे। तो अभी इस क्वेश्चन से ही देखो, अब क्या क्या सोचना हमने। अब क्वेश्चन ऐसा भी तो आ सकता था एग्जाम के अंदर, फिर क्या करते? अगर हमने उस क्वेश्चन को अच्छे से पूरे को रीड कर लिया है, तो एक एक पॉइंट हमने समझ लिया है, इन दैट केस कोई क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में, मान लीजिए ये क्वेश्चन आ गया, after what time they will meet, two train अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है थोड़ा सा चेंज है, क्या कह रहा है, two train for Delhi leaves at Jaipur eight A M and nine A M. सिर्फ एक साढ़े आठ बजे चल रहे, एक नौ बजे चल रहे, तो क्या इससे आंसर आ जाएगा हमारा? ठीक है, आ जाएगा आंसर? नहीं आएगा until unless we will have the speed for both, है ना, speed of both train is this this. अब आंसर आ जाएगा? यस, अब आंसर आ जाएगा, means we need both these two statements. Clear? इसी तरह से क्वेश्चन मुझे ऐसे भी तो मिल सकता था क्या, two trains, two trains, two trains leaves from Delhi to Jaipur at 8:30 and other leaves from Jaipur to Delhi 9 AM. Speed of trains this and this respectively. अब आंसर आ जाएगा? नहीं आएगा आंसर। क्यों नहीं आएगा? Because we don't have the distance between two stations, है ना। तो हम क्या कहेंगे, neither one और टू इज सफिशिएंट। क्लियर? अब क्वेश्चन मुझे एग्जाम में ऐसे भी मिल सकता है, देखो ये तो मिल सकता है क्या, क्या two trains for Delhi leaves from, uh, leave Jaipur at 8:30 and 9 AM and travel at this and this speed. अब यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, both trains will meet after 2 hours, solve किया क्योंकि हमें पूरा निचोड़ पता है क्वेश्चन का। In that case I can easily answer yes, 2 hours के बाद। Distance between Delhi and Jaipur is 150 kilometre. Delhi और जयपुर के बीच का डिस्टेंस 150 किलोमीटर है। क्या हम बता सकते हैं स्टेटमेंट के बेस पे कि जयपुर और दिल्ली का डिस्टेंस कितना है? हाँ जी, बता सकते हो? नहीं बता। वी कैन फाइंड आउट कि हाँ after what distance from, what distance from Jaipur they will meet, हम ये बता सकते हैं, बट ये नहीं बता सकते कि आफ्टर दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, है? ओके, तो यहाँ पे बिल्कुल इजी सा मैंने एक क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों के साथ में डिस्कस किया कि इस तरह से आपने क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है, ये सोच के कि मुझे क्वेश्चन एग्जाम में कुछ भी मिल सकता है, जरूरी तो नहीं है कि सेम क्वेश्चन मिलेगा, एग्जाम में आपको कोई भी क्वेश्चन मिल सकता है, सेम क्वेश्चन नहीं मिलेगा। इस बात के लिए बिल्कुल प्रिपेयर रहिए, बी प्रिपेयर कि हाँ मुझे जो मैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस बुक से कर रही हूँ या फिर किसी भी, अ, पर्टिकुलर, अ, सॉफ्टवेयर से कर रही हूँ तो वहाँ पे सेम क्वेश्चन मुझे नहीं मिलेगा, या मैं आपको जो क्वेश्चन करा रही हूँ वही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, नहीं आएगा। बट अगर आपको उसका बेसिक पता है, ठीक है, उससे क्या-क्या कंक्लूजन्स बन सकते हैं वो आपको पता है, ठीक है, तो in that case you can answer all kind of questions. Clear? तो I hope this is helpful for you. अगर कुछ समझ में आया है आप लोगों को, आपको लग रहा है कि हाँ कुछ समझ में आ रहा है, तो सभी लाइक कर देंगे वीडियो को, शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, सभी शेयर कर देंगे। देखो एक और क्वेश्चन यहाँ।
ठीक है, तो इस तरह से आपको पर्टिकुलर एक स्टेटमेंट के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं। सभी को माइंड में सोच के फिर आपने सॉल्यूशन। देखिए कितने सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बन रहे हैं। ये जो, अ, पीडीएफ है मैं लेक्चर के साथ में अटैच कर रही हूँ। सभी पर्टिकुलर क्वेश्चन को सभी ने एक बार प्रैक्टिस जरूर करना है कि क्या-क्या इसके आंसर्स बन रहे हैं एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को। अगर एक क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व करोगे तो बाकी का भी आपको आइडिया हो जाएगा कि मैंने कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट है उस पर कितने क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए। This is the main statement, this is the solution. Okay, और देखो यहाँ पे 1 2 3 4 5, yes you have 5 questions based on this single statement. आपने एक बार 5 के 5 क्वेश्चंस खुद से देखने हैं। पीडीएफ अटैच है लेक्चर के साथ में, जो अगर किसी ने ज्वाइन नहीं किया है, this is a free mentorship course, कोई इसके अंदर हम आपके चार्जेस नहीं ले रहे हैं, just you can join, description में लिंक अवेलेबल है। ठीक है, and PDF is also available with this lecture. आपने पूरे पांचों के पांचों क्वेश्चंस ट्राई करने। Okay, and if you have any query in your mind, there is solution for all of you. We are providing you all the solution for all type of queries in your mind. Okay, for other information you can visit on our website, that is abhipedia.abhimanu.com. And if you want to practice for the question, if you need the questions for practice, you need the, uh, lectures for your, uh, uh, you can say ki haan, concept clearance, in that case you can visit on this link. You can prepare through microwork. And if somebody is re-, uh, requiring ki looking for a complete course, that is also available. Okay, but first of all think कि हाँ मैंने कैसे प्रैक्टिस करनी है, क्या मेरी रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले तो आपको खुद को पता होना चाहिए कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या है। ठीक है, after that you will think कि हाँ मैंने कैसे प्रिपेयर कर। अगर आपके माइंड में कोई भी क्यूरी है, in that case comment in the comment section, we are with you. Okay, तो थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर with some solution for you. Thank you, best of luck. बने रहिए abhimanu IAS के। Thank you.